सभी को सलाम। जितने लोग अभी चौंतीस कंट्रियों से kuwait जाना चाहते हैं, खादम वीज़ा वाले, वो अपने कुवैती को फ़ोन करो जल्दी और अपना टिकट बुक कराओ। कुवैती अगर जाएगा एयरलाइंस में अपना टिकट बुक करवाता है, आपका जो भी खादम लोग उसकी वीज़ा पे हैं वो टिकट बुक करवाता है तो आप आसानी से जा सकते हैं। चौदह दिसंबर से India से direct flight शुरू हो रहा है kuwait एयरवेज़ का India से kuwait के लिए, जिसमें अगर आपका फ़्लाइट टिकट बुक हो जाता है तो आप आसानी से जा सकते हैं। nepal, Bangladesh और ये जो श्रीलंका वाले हैं वो भी जा सकते हैं, टिकट बुक करवाना है। फ़िलहाल ये टिकट बुक करवाने का काम कुवैती कर सकता है। उससे आपको बस सिविल आईडी नंबर और अपना जो पासपोर्ट नंबर है, पासपोर्ट में नाम है, वही उसको देना है कुवैती को। वो फिर कुवैती आराम से आपका टिकट बुक कर देगा और आप आसानी से जा सकेंगे। जो तारीख है वो कुवैती को आप बता सकते हैं या फिर कुवैती आपको बताएगा, वो याद रखनी होगी कि कितनी तारीख का टिकट होगा। टिकट करवाने के बाद आपको टिकट वो मैसेज कर देगा, व्हाट्सएप के थ्रू भी भेज सकता है या फिर ईमेल कर सकता है, जिससे आप आसानी से जा सकेंगे। जो लोग India, Bangladesh या फिर श्रीलंका में रहते हैं वो टिकट बुक नहीं कर सकते खुद, ये टिकट आगे से कुवैती बुक करवाएंगे, क्योंकि वो बोलेंगे कि मेरा खादम फला फला यहाँ पे रहता है, उसका टिकट बुक करना है, ये नाम है, ये सिविल आईडी नंबर है, ऐसा करके कुवैती ही बुक करेगा। जो खादम लोग हैं वही जा सकेंगे पहले। उसके बाद जब ये ख़त्म हो जाएगा, जितने भी खादम लोग चले जाएंगे, उसके बाद में जो वीज़ा अठारह, वीज़ा दूसरी वीज़ा वाले हैं, वर्क वीज़ा वाले हैं, कंपनी वीज़ा वाले हैं, कोई सेल्समैन है, दूसरे जा सकेंगे। फ़िलहाल अभी के लिए इतना ही ऐलान हुआ है। आगे हो सकता है दो दिन के बाद वीज़ा अठारह चालू कर दे या फिर कोई सेल्समैन की वीज़ा वालों को, दूसरी वीज़ा वालों को वापस जाने के लिए शुरू कर देते, इसके बारे में कोई पता नहीं, क्योंकि कोई भी अपडेट जिस दिन आती है उसी दिन पता चलता है। लेकिन अभी फ़िलहाल उन्होंने यही कहा है कि अस्सी हज़ार डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, उनको लेके जाना है चौंतीस कंट्रियों से direct flight से निकाल के। kuwait में चार महीने का टाइम रखा है इनको ले जाने के लिए। छः सौ आदमी डेली जाएंगे, दो तीन फ़्लाइट्स डेली जाएंगे जिनमें इतने लोगों को ले जाएंगे। अगर ज़्यादा लोग एक ही दो दिन में, दस दिन में सभी लोग लेके चले जाएं अस्सी हज़ार, तो उनको रहने की इतनी सुविधा कहाँ है। क्वारंटाइन में रखने के लिए एक आदमी को चौदह दिन रखना पड़ेगा, इसीलिए डेली के छः सौ लोग ही जाएंगे। जब ये च-, तीन चार महीनों का टारगेट ख़त्म हो जाएगा, सभी अस्सी हज़ार डोमेस्टिक वर्कर्स चले जाएंगे। हो सकता है उसके बाद में शुरू करें या फिर उससे पहले भी कभी भी शुरू कर सकते हैं, कुछ पता नहीं। आपको भी जाना है तो अपने कुवैती से कांटेक्ट करो फटाफट, उसको सभी टोटल जानकारी दो, उसके बाद में टिकट बुक हो जाएगा, आप आराम से जा सकोगे बिना टेंशन के। टिकट का पैसा अलग है, एक सौ दस के डी से लगा के डेढ़ सौ के डी तक India का टिकट प्राइस है। और जो दो सौ सत्तर के डी चौंतीस कंट्रियों के जितने भी लोग जाएंगे, हर एक आदमी का दो सौ सत्तर के डी ही है, जहाँ पे आपको चौदह दिन का टोटल खर्चा आ गया। बाकी यहाँ से टिकट का पैसा अलग अलग है, एक सौ पैंतालीस K D, one forty five K D Nepal और Bangladesh, श्रीलंका का प्राइस है। बाकी India का थोड़ा कम है, लेकिन वो डेढ़ सौ के बराबर है। अलग अलग जगहों से उठाएँगे तो उसका प्राइस अलग अलग होगा। फिलीपींस से दो सौ बीस के डी है। जो जैसे ही नई अपडेट आती है आपको मिलती रहेगी टाइम से। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सभी का न्यूज़ देखने के लिए धन्यवाद।